हेलो एवरीवन, आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम डिस्कस करेंगे GST Structure के बारे में। पिछली तीन वीडियोस हम जीएसटी से रिलेटेड पब्लिश कर चुके हैं, जिसमें जीएसटी क्या है उसका इंट्रोडक्शन के बारे में था, जीएसटी काउंसिल के बारे में था और सब बेसिक नॉलेज थी जीएसटी के बारे में, इनडायरेक्ट टैक्स डायरेक्ट टैक्स क्या होता है उसके बारे में था। ये हमारा चौथा वीडियो है जीएसटी से रिलेटेड। आज हम इसमें बात करेंगे GST Structure क्या है, क्या-क्या रेट्स होते हैं जीएसटी के, कौन-कौन से राज्य में, किस राज्य में, किस केंद्र में किस किस तरह से टैक्स लगाया जाता है, वो हम सब GST Structure में हम ये सब देखेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले देखिए GST Structure की हम बात करते हैं तो ये मल्टी टायर्ड टियर्ड सिस्टम है आपका। यहाँ पर क्या है, मल्टी टियर्ड मीन्स कई कई वैरायटी के टैक्स हैं। वैरायटी इन द सेंस कि अलग-अलग रेट के टैक्स हैं। केंद्र सरकार अलग टैक्स लगाते हैं, राज्य सरकार भी टैक्स लगाते हैं, यूनियन टेरिटरी भी टैक्स लगाती हैं। जो हमारी केंद्र शासित प्रदेश आपने सुने होंगे यूनियन टेरिटरी, जैसे दादर नगर हवेली, दमन दीव, दिल्ली, इस तरह के सभी ये यूनियन टेरिटरी माने जाते हैं। तो ये जो हमारा जो टैक्स स्ट्रक्चर है, GST Structure है, इसमें ज़्यादातर अब तो सभी वस्तुएं, सभी सर्विसेज, सब चीज़ें आ चुकी हैं और जो टैक्स लगता है वो उनके नेचर के हिसाब से, उनकी ज़रूरत के हिसाब से, उनकी मार्केट कंडीशंस के हिसाब से और कंज्यूमर का जो नीड्स हैं, ज़रूरत है, वो बदलती रहती हैं, उसके सबके हिसाब को देखते हुए टैक्स के रेट डिसाइड करे गए हैं। और इससे क्या हुआ है कि टैक्स जो फ्रेमवर्क है हमारा वो थोड़ा सिंपल हुआ है। जो टैक्स स्ट्रक्चर में जो ढांचा है टैक्स का वो सरल बनाया गया है। आगे देखते हैं, देखिए जीएसटी जो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है उसमें अब इस अब इस समय वैसे तो चार टैक्स हैं, लेकिन जीरो परसेंट को लगा दे तो पांच तरीके के परसेंटेज टैक्स लगाया जाता है। कुछ सामानों पर, वस्तुओं पर कोई टैक्स नहीं है, यानी कि जीरो परसेंट। बहुत जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं उस पर कोई टैक्स नहीं है। कुछ पर पाँच प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है, कुछ पर बारह प्रतिशत का टैक्स लगता है, कुछ पे अठारह प्रतिशत का टैक्स लगता है और कुछ पे ट्वेंटी एट परसेंट टैक्स लगता है। कौन-कौन सी वस्तुओं पर कितने कितने प्रतिशत टैक्स लगता है वो हम आगे देखते हैं।
तो ये मैंने आपको बता दिया, जो करंट GST Rates हैं वो zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent है। और ये नेचर के हिसाब से गुड्स एंड सर्विसेज की उसके कैटेगरी के हिसाब से टैक्स लगाया जाता है। और जो जीएसटी काउंसिल होती है वो समय समय पर, क्योंकि उनकी मीटिंग्स होती रहती हैं, तो समय समय पर टैक्स रेट को रिवाइज़ कर देती हैं। रिवाइज़ करने का मतलब है कि कुछ वस्तुओं पे पहले मान लीजिए बारह प्रतिशत लग रहा है तो अब उन्होंने कम कर दिया, पाँच प्रतिशत लगा लिया, या पहले बारह परसेंट लग रहा है तो अब उन्होंने अट्ठारह प्रतिशत कर दिया। तो ज़रूरत के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से जो उनके पास सिफारिशें आती हैं अलग-अलग जगहों से, उनको सबको कंसिडर करते हुए जीएसटी काउंसिल रेट्स को रिवाइज़ कर दे करती रहती हैं, उनकी समीक्षा करते हैं, उनको रिवाइज़ कर दिया जाता है कि कभी किसी वस्तु पे ज़्यादा भी लग सकता है और कम भी हो सकता है। तो ये किसी वस्तु पे अगर कोई टैक्स लग रहा है तो वो फिक्स नहीं है कि ज़िंदगी भर फिक्स रहेगा, हो सकता है एक आध साल में उसके रेट रिवाइज हो जाए, कम हो जाए या ज़्यादा हो जाए। तो GST Rates जो हैं, कुछ कंपोजिशन स्कीम भी चलती हैं हमारी, वो कभी हम आगे वीडियो में देखेंगे कि जो छोटे व्यापारी हैं जिनका लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास ही टर्नओवर है, टर्नओवर मतलब बिक्री जो होती है, तो जो इसलिए वो छोटे व्यापारी हैं तो उन पर कम टैक्स लगता है, उसे हम कंपोजिशन स्कीम कहा करते हैं। वो उसमें रजिस्टर कराते हैं और उसमें डेढ़ प्रतिशत या पाँच या छः तक प्रतिशत तक टैक्स उनकी बिक्री पर लगता है। अब हम देखिए कुछ ये प्रोडक्ट्स वस्तुएँ दे रखी हैं जिस पे जीरो प्रतिशत टैक्स है, जिन पे यानी कि कोई टैक्स नहीं लगता है। जैसे आपके दूध हो गई, दही लस्सी हो गई, ताज़ा फल हो गए आपके, सब्जियां हो गई, कुछ एजुकेशनल सर्विसेज हैं, गेहूं हैं, चावल हैं, आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इसमें कुछ हेल्थ केयर स्वास्थ्य सेवाएं हैं, जूट है, हैंडलूम है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो एक आम जनता, एक, एक आम व्यक्ति इनको डेली यूज़ करता है, तो उस पर देखिए कोई टैक्स नहीं लगना है। समझ रहे हैं आप कि इस पर कोई टैक्स नहीं लगता है। और देख सकते हैं पनीर हो गया, या आपके मछलियाँ हो गई, कुछ जीवित जानवर जो खाते हैं मछलियाँ हो गई, और आपके कुछ कृषि से संबंधित बीज हो गए, सिल्क वॉर्म होता है, कुछ पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो गए आपके बसेज, मेट्रो, रेलवे, इन पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। सोलर पैनल पे बहुत नहीं लगता है, विंड मिल्स हैं या बायोगैस प्लांट लगाते हैं, तो ये इसलिए रखा गया है इन पे कोई टैक्स नहीं है कि ये सामर्थ्य के लिए है कि इनकी पहुंच सब लोगों पे आराम से हो सके, सब लोग इसका उपयोग कर सकें, इसलिए इस पर कोई टैक्स नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये टैक्स ज़ीरो परसेंट फिक्स नहीं है, ये कभी भी ऊपर नीचे हो सकता है, कभी भी ज़ीरो परसेंट से हटकर पाँच प्रतिशत में जा सकता है, बारह प्रतिशत में जा सकता है। तो ये चीज़ें फिक्स नहीं हैं। इस बात का मैं विशेष तौर पर आपको बार बार कहूँगा, कभी आप सोचें कि भाई ये फिक्स हो गया कि इस पर टैक्स नहीं लगेगा, समय के साथ साथ इनमें बदलाव, टैक्स रेट में बदलाव होता रहता है। फाइव परसेंट वाले देखिए जीएसटी के कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। कोयला है, चाय है, जो घर में गैस सिलेंडर आता है आपका एलपीजी, मिट्टी का तेल, केरोसिन ऑयल है, कुछ लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, ब्रांडेड पनीर हो गया, कुछ क्रीम हो गई, स्किम्ड मिल्क हो गया, पाउडर मिल्क पाउडर आता है, कुछ लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, मेडिसिन्स हैं, कुछ हैं, और कुछ रेल और इकोनॉमी एयर ट्रेवल्स वगैरह, स्मॉल रेस्टोरेंट्स हैं, इन पे कम टैक्स लगता है, यानी कि केवल पाँच प्रतिशत का ही टैक्स लगाया जाता है। जो भी बिक्री होगी उस पर पाँच प्रतिशत का टैक्स लगाया जाएगा। और हैं जैसे आपके बटर है, मसाले हो गए, और आपके कॉटन फैब्रिक्स हो गए, सैनिटरी नैपकिन्स वगैरह हो गए, जूते हो गए, फर्टिलाइज़र हो गया, खेतों में खाद पड़ता है ना, चाय हो गई, भुनी हुई कॉफ़ी बीन्स हो गई, कुछ एडिबल ऑयल्स हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पढ़ सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखिए लिखा हुआ है, तो इन पे पाँच प्रतिशत का टैक्स लगता है। ये वस्तुएं देखिए आप, इन पे बारह प्रतिशत का टैक्स लगता है। घी हो गया, मक्खन हो गया, तो जैसे जैसे चीज़ें लग्जरी की तरफ जा रहे हैं, महंगे आइटम होते जा रहे हैं, उन पर देखिए टैक्स रेट भी बढ़ता जा रहा है। फलों का रस हो गया, जूस पीते हैं ना, फ्रूट जूस होता है, बना हुआ खाना हो गया, पंखे, टोस्टर, मिक्सचर, ग्राइंडर, मिक्सचर होता है ना सब घरों में, टेलीविज़न होता है, मोबाइल फ़ोन्स, तो छोटे मोबाइल फ़ोन हो गए, या टेलीविज़न भी छोटे टेलीविज़न हो गए, कुछ फर्नीचर हो गया है नहीं। और जैसे आप ये सॉस, जैम खाते हैं, बच्चे जैम बहुत पसंद करते हैं, तो ये सब चीज़ों पर बारह प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। कुछ और आइटम्स देखिए, टैक्सी, ऑटो रिक्शा पर है, और आपके सीमेंट हो गया, ब्रिक्स हो गए ना, ईंटें वगैरह पे कंस्ट्रक्शन का काम कराते हैं, साबुन है, शैम्पूज़ हैं, टूथपेस्ट हैं, तो अप्रैल्स हैं, छोटे वगैरह मोबाइल्स हो गए, कुछ रेस्टोरेंट्स हो गए, इन पे सब पे कंप्यूटर हो गया, कैरम बोर्ड, सिलाई मशीन वगैरह वगैरह, इन पे बारह प्रतिशत का टैक्स लगाया जाता है। तो इसमें देखा जा रहा है कि सामर्थ्य भी लायक लोग खरीद भी सकें और सरकार को राजस्व भी मिल सके, तो दोनों का बैलेंस बनाकर इन प्रोडक्ट्स पे रखा गया है।
अभी 18 प्रतिशत देखते हैं, जीएसटी रेट 18 प्रतिशत एटीन परसेंट। ये हाई एंड मोबाइल हो गए, थोड़े महँगे लैपटॉप्स वगैरह हो गए, बड़ी स्क्रीन के टेलीविज़न हो गए, एयर कंडीशनर एसी लोग लगाते हैं, फ्रिज हो गए घरों में, वॉशिंग मशीन है, कुछ बड़ा फर्नीचर, लग्जरी फर्नीचर आपने ले रखा है, सोना है, हीरे हैं, डायमंड हैं, ये सब चीज़ें, लेदर जैकेट्स हैं, चॉकलेट्स, आइसक्रीम्स आप खाते हैं, तो इन सब पे होटल में आप जा रहे हैं, तो ये सब चीज़ों पर 18 प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। और हो गए जैसे आपके घर में अगर आप काम करा रहे हैं, फ्लोर बनवा रहे हैं, तो मार्बल, ग्रेनाइट चाहिए होता है, टाइल्स चाहिए होती हैं, फिर आपके हेयर ऑयल, टूथपेस्ट वगैरह थोड़े प्रीमियम लेवल के बड़े महँगे वाले आ गए, कॉर्नफ्लेक्स खाते हैं, बिस्किट्स हैं, केक्स, पास्ता, सूप बच्चों पसंद करते हैं इन सब चीज़ों को, और कंप्यूटर, प्रिंटर्स, कैमरा वगैरह, ये सब चीज़ों पर 18 प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। कुछ पे 28 प्रतिशत है, देखिए बड़े हो गए। एम्यूज़मेंट पार्क, मनोरंजन पार्क में आप घूमने जा रहे हैं, वहाँ पे प्रवेश शुल्क देना पड़ता है, एंट्री फीस होती है। प्राइवेट जेट्स, लग्जरी याट्स होती हैं आपकी नौकाएँ, तो ये सब बड़े लोगों के लिए हैं, तो इसलिए इनके रेट ज़्यादा हैं, ये अमीर लोगों के लिए हैं। बड़ी बड़ी अच्छी महँगी मोटरसाइकिल्स हैं, हाई स्पीड कार्स हैं, बड़े एसी हो गए, जो बड़े प्रीमियम साइज़ के वॉशिंग मशीन्स हैं, फ्रिज हैं, और फिर जो वैसी चीज़ें हैं जिनसे हमारी सेहत ख़राब होती है, तंबाकू, पान मसाला है नहीं, कुछ ऐसे ड्रिंक्स हैं जो आपको नुकसान दे सकते हैं, तो उन पर 28 प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है, जिससे कि आप इनको कम खरीदें। कुछ खेल आयोजन हो रहे हैं, मनोरंजन पार्क है, मूवी टिकट है, इन पे सब पर 28 प्रतिशत का टैक्स लगाया जाता है। कुछ और आइटम्स हैं जैसे कि कुछ कार्स हैं, कुछ बड़ी कार हो गई, छोटी कारों पे नहीं, बड़ी कारों पर 28 प्रतिशत है, बड़ी बड़ी महँगी मोटरसाइकिल्स हैं, आपका ये सिगरेट, सिगार जो से मैंने बताया ना, च्यूइंग टोबैको वगैरह, इन पर 28 प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। कैसीनो, जो ये महँगे आइटम्स होते हैं, गेमिंग वगैरह के वीडियो गेम्स वगैरह होते हैं, इन पर सब पे 28 प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। तो आपने देख लिया कि जो ज़रूरत के आइटम्स हैं, एक आम आदमी, एक गरीब आदमी जो उनको ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो उनको खर्च डेली चाहिए, उन पे या तो टैक्स नहीं है या पाँच प्रतिशत का टैक्स है। लेकिन जो एक अमीर आदमी जिनको यूज़ करता है, उस पर गवर्नमेंट ज़्यादा टैक्स वसूल करती है, 28 परसेंट। अब देखिए पर्पस क्या है, जीरो परसेंट है यानी कि कोई टैक्स नहीं है, तो ये बहुत ही जो आवश्यक वस्तुएँ हैं, सेवाएँ हैं, कि वो सबके सामर्थ्य में हो जाएं, सबकी पहुंच में हो जाएं, तो इसलिए उस पर जीरो परसेंट टैक्स लगाया जाता है। पाँच प्रतिशत ऐसे टैक्स हैं जो promotes accessibility to basic necessities, कि सब बुनियादी आवश्यकताएं हैं जिससे कि वो सब तक पहुंच सकें, तो उस पर पाँच प्रतिशत का टैक्स है। ट्वेल्व परसेंट है कि आपकी अफोर्डेबिलिटी भी खरीद भी सकें आप और सरकार को राजस्व भी, रेवेन्यू भी मिलता रहे, क्योंकि भाई टैक्स लगाने का मेन पर्पस क्या है कि सरकार को पैसा मिले जिससे कि वो आम जनता को सुविधाएँ दे सके, बुनियादी ढांचा बना सके, देश का विकास कर सकें, तो इसलिए लोग अफोर्ड भी कर सके सामान को और सरकार को पैसा भी मिल जाए। ऐसा वो बारह प्रतिशत टैक्स में मुमकिन है। जहाँ अट्ठारह परसेंट लगाया जाता है उसका उद्देश्य है कि राजस्व तो बने ही बने और प्राइसेस भी मेंटेन रहें, सुनिश्चित करते हुए कर राजस्व बनाए भी रखना है, उचित उपभोक्ता कीमतें भी सुनिश्चित करना होता है। और अट्ठाईस प्रतिशत हैं जो महंगे लग्जरी आइटम्स हैं, विलासिता के अमीर लोग खरीद रहे हैं, गैर आवश्यक हैं जो कि उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, केवल अमीर लोगों को ज़रूरत हो सकती है, एक आम आदमी हवाई जहाज़ में बैठ के नहीं जाएगा, है नहीं। बहुत बड़े five star seven star hotel में खाना नहीं खाएगा एक आम आदमी, खाएगा तो फिर कोई बात नहीं, टैक्स दे दो, आप खा सकते हैं तो कोई बात ही नहीं है। तो इसलिए ये विलासिता की चीज़ें हैं, लग्जरियस आइटम्स हैं, गैर आवश्यक वस्तुएं हैं या ऐसी वस्तुएं हैं जिनसे शरीर पर, हमारी बॉडी पर नुकसान होगा, हेल्थ इशू आएगा। सिगरेट पी रहे हैं, तंबाकू खा रहे हैं आप, पान मसाला खा रहे हैं, ये सब नुकसान वाले आइटम्स हैं, तो इन पर अट्ठाईस प्रतिशत टैक्स लगाया गया है। तो हम स्ट्रक्चर की देखिए क्या बात करी हमने कि जो जीएसटी की संरचना है, जो स्ट्रक्चर है हमारा, वो इस तरह से एक रूपरेखा है जिसमें चार स्तरीय प्रणाली है। तो आपने देख ही लिया, पाँच परसेंट भी है, बारह परसेंट भी है, अठारह प्रतिशत भी, अट्ठाईस प्रतिशत भी है। तो आवश्यक सामान जो है, जो इम्पोर्टेंट आइटम्स हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, उन पे फ्री है या पाँच प्रतिशत टैक्स है। जो फालतू के सामान हैं, जो नुकसानदायक सामान हैं, विलासिता के सामान हैं, लग्जरी आइटम्स हैं, उन पे अट्ठाईस प्रतिशत टैक्स लगाया जाता है। तो जीएसटी की जो स्ट्रक्चर है उसको समझने की क्या ज़रूरत है हमें? तो भारत में जो जीएसटी संरचना को समझना है तो इसके, इससे क्या होता है कि जो भी व्यापारी वर्ग है, क्योंकि भाई जीएसटी किसको देना है, जमा तो व्यापारी को करना है, देना ग्राहक को है, क्योंकि जो सामान मूल्य होता है सामान का उसमें वो जुड़ा होता है, तो दे तो ग्राहक रहा है, लेकिन जमा करने का, सरकार के अकाउंट में डिपॉजिट करने का काम तो व्यापारी का है। तो जो GST Structure है उसे व्यापारी को ये समझना होगा, जिससे क्या होगा कि नियमों का पालन सही से होता रहेगा, कर का बोझ भी कम करने में मदद मिलती है कि भाई प्लानिंग रहेगी, टैक्स प्लानिंग रहेगी, और जो हमारा व्यवसाय को ईमानदारी और जिम्मेदारी से चलाने की ये कुंजी है एक तरीके से कि हम ऑनेस्टली, रिस्पॉन्सिबली हम अपने बिजनेस को चलाएं।
तो ये ज्ञान हमें स्मार्ट विकल्प चुनने, संभावित जुर्माने से बचने और हमारे वित्तीय स्वास्थ्य की रक्षा करने की सुविधा देता है। समझ रहे हैं ना कि भाई अगर स्ट्रक्चर ही नहीं पता होगा कितना परसेंट टैक्स देना है, कब देना है, कैसे देना है, तो जुर्माना लग जाएगा, तो पेनल्टी लगेगी। तो अगर हमें सब क्लियर होगा, पहले से पता होगा, तो पेनल्टी भी नहीं लगेगी और हमारा फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी हमें नहीं होगी, फाइनेंशियल चीज़ें सही रहेंगी। अब देखिए मेन स्ट्रक्चर्स देखिए क्या क्या हैं। इसमें देखेंगे आप कि चार तरीके की चीज़ें हैं। एक होता है सेंट्रल जीएसटी, ये मेन है समझने के लिए। सेंट्रल जीएसटी यानी केंद्रीय, ये वस्तु और सेवा कर है। इसमें क्या होता है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्रीय सरकार लगाती है। जो केंद्र सरकार है हमारा, दिल्ली में जो सरकार है, वो केंद्र सरकार जो है, जो प्रधानमंत्री उनके वो होते हैं, प्रधानमंत्री हो गए, बाकी केंद्रीय मंत्री होते हैं, तो वो वाली जो सरकार है वो इस पर टैक्स लगाती है। और जो वस्तु हैं जो बिक रहे हैं, ये बहुत समझने की बात है, जो वस्तु बिक रहा है, जो सामान बिक रहा है, वो उसी एक ही राज्य में बिक रहा है। यानी कि अगर उत्तर प्रदेश में मैं बेच रहा हूँ मैं सामान, अगर मैं व्यापारी हूँ तो उत्तर प्रदेश में बेच रहा हूँ तो उत्तर प्रदेश वाला ही खरीद रहा है। यानी कि मैं मुरादाबाद से लेकर, मुरादाबाद में मैं हूँ तो मैंने लखनऊ सामान बेच दिया, तो वो उत्तर प्रदेश का तो राज्य एक ही है, तो उत्तर प्रदेश के अंदर मैंने कहीं से भी बेच दिया। मैं लखनऊ में रहता हूँ तो लखनऊ से मैंने इलाहाबाद बेच दिया, मेरठ बेच दिया, गाजियाबाद बेच दिया, नोएडा बेच दिया, बरेली बेच दिया, तो मैं कहीं भी बेच सकता हूँ, लेकिन एक राज्य के अंदर। तो उस राज्य के अंदर जो जितना भी मैंने सामान बेचा उस पर मुझे केंद्र सरकार को टैक्स जमा करना होगा। दूसरा देखिए, यह है राज्य वस्तु एवं सेवा कर है, ये स्टेट GST. स्टेट जीएसटी जो टैक्स है वो राज्य सरकार लगा, लगाती है जिस राज्य में यह सामान खरीदा और बेचा गया है। फिर मैं बताना चाह रहा हूं कि सामान बाहर नहीं जाएगा, यहाँ भी जो सामान है वो उसी राज्य में बेचा और खरीदा गया है, कि जिसने बेचा और जिसने खरीदा वो दोनों एक ही राज्य में रहते हैं। तो पहला वाला भी सेम, ये वाला भी सेम, दोनों सेम है तरीका, लेकिन टैक्स जो लगता है, मान लो अगर 18% है तो 9% केंद्र सरकार के पास जाएगा और 9% राज्य सरकार के पास जाएगा, लेकिन सामान एक ही राज्य में बिका होना चाहिए। अगर उत्तर प्रदेश में बिक रहा है और खरीदा जा रहा है तो उत्तर प्रदेश सरकार ये पैसे रखेगी। महाराष्ट्र सरकार मुंबई में सामान बेच रही है और वहीं सामान बेचा जा रहा है, खरीदा जा रहा है, तो जो बम्बई की सरकार है, मुंबई की सरकार है, महाराष्ट्र की सरकार है, वो उस टैक्स को अपने पास रखेगी।
तीसरा होता है देखिए इंटीग्रेटेड जीएसटी। अब इंटीग्रेटेड जीएसटी क्या होता है? ये टैक्स लगता है जब हमारा सामान एक राज्य से दूसरे राज्य में बिकने के लिए जा रहा है। यानी कि मैं अगर उत्तर प्रदेश में व्यापारी हूँ तो मैंने अपना सामान हरियाणा में बेच दिया या पंजाब में बेच दिया, तो उत्तर प्रदेश से सामान बिक रहा है और ख़रीदा जा रहा है पंजाब में, तो केंद्र सरकार इस पर टैक्स लगाएगी। उसे हम कहते हैं इंटीग्रेटेड जीएसटी यानी IGST. तो ये कर जो है वो दो या दो से अधिक राज्यों में या केंद्र शासित प्रदेशों में के बीच में ये लगाया जाएगा। समझ गए बात? तो पहला वाला जो CGST और SGST थे वो राज्य सेम था कि उसी राज्य में खरीदा गया, उसी राज्य में बेचा गया। लेकिन ये इंटीग्रेटेड जीएसटी है, अगर राज्य बदल रहा है तो केंद्र सरकार टैक्स लगाएगी। और समझने की यहाँ पर एक बात और आती है कि केंद्र सरकार ने तो टैक्स लगा दिया और केंद्र सरकार ने वो टैक्स वसूल कर लिया। अब राज्य सरकार ने बेचा, दूसरे राज्य सरकार में एक राज्य से गया और दूसरे राज्य में बिक गया, तो भाई उन राज्य सरकारों का क्या फ़ायदा? तो जिस राज्य में सामान गया है, पहुंचा है, जहां का ग्राहक है, उस राज्य को कुछ हिस्सा केंद्र सरकार अपने जो टैक्स कलेक्ट करा है उसमें से कुछ हिस्सा दे देगी। और चौथा होता है यूनियन टेरिटरी जीएसटी। जैसे हमारे राज्य होती हैं, जैसे उत्तर प्रदेश है, बिहार है, वेस्ट पश्चिम बंगाल है, केरला है, कर्नाटक है, दिल्ली है, और दिल्ली कह रहे हैं जैसे, और आपके ये पंजाब, हरियाणा, गुजरात हो गए। इसी तरह से हमारी यूनियन टेरिटरी होती हैं, केंद्र शासित प्रदेश, जैसे दादर नगर हवेली हो गया, पौंडीचेरी हो गया, पुडुचेरी कहते हैं उसको हम, और आपका दमन दीव हो गए, दादर नगर हवेली हो गए। तो इस तरह के ये जो राज्य हैं, ये ये इन्हें हम क्या, ये राज्य क्या है, मतलब इन्हें हम केंद्र शासित प्रदेश कहते हैं। ये केंद्र सरकार के अधीन होते हैं। तो इनमें जो एक ही केंद्र शासित प्रदेश के अंदर सामान खरीदा बेचा जा रहा है, तो जैसे स्टेट जीएसटी लगता है, SGST, यहाँ पर उसका नाम हमने यूनियन टेरिटरी जीएसटी कर दिया, बात एक ही है। जैसे SGST है उसी तरह से यूनियन टेरिटरी जीएसटी लगता है। तो बस उसे केंद्र शासित कह दिया, उसे राज्य कह दिया, बस इतना फर्क है, बाकी सब चीज़ें सिस्टम सेम है। तो देखिए अब हमें क्लियर हो गया, आप टेबल देख सकते हैं।
टेबल देख सकते हैं आप, ये हमारा मेन जीएसटी है। इस जीएसटी को हमने देखिए इंट्रा स्टेट, एक ही राज्य, इंट्रा का मतलब होता है उसी राज्य में बिक रहा है, तो जब उसी राज्य में बिक रहा है तो देखिए दो हो गए, एक सेंट्रल जीएसटी और आधा ले लिया राज्य सरकार ने, आधा पैसा ले लेगी केंद्र सरकार, आधा पैसे ले लेगी राज्य सरकार, फिफ्टी फिफ्टी बढ़ जाएगा। और अगर इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट का मतलब कि दूसरे राज्य में जा रहा है, तो जब दूसरे राज्य में जा रहा है तो ये केंद्र शासित मतलब केंद्र इस पैसे को रख लेगी और कुछ फॉर्मूले के हिसाब से वो राज्य सरकार को कुछ हिस्सा दे देगी। ठीक है, अब देखते हैं बाकी आइटम्स। अब हम इन्हें डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए पहला है state goods and services tax. जैसे मैंने आपको बताया, ये वही वाली बात है, मैं दोबारा ये यहाँ पर रिपीट हो रहा है कि स्टेट गुड्स एंड सर्विसेज कह लो या यूनियन टेरिटरी जीएसटी कह लो, यूजीएसटी कह लो या एसजीएसटी कह लो, एक ही बात है। यानी केंद्र शासित प्रदेश या राज्य सरकार, राज्य में जो सामान खरीदा बेचा जाता है, जो सेवाएँ आदान प्रदान की जाती हैं, उसका जो भी मैंने बताया ना आधा, यानी कि अट्ठारह प्रतिशत, तो नौ प्रतिशत जो है, यानी कि पचास प्रतिशत टैक्स का वो कौन ले लेगा, आधा आधा दोनों राज्य सरकार में और केंद्र सरकार में बट जाएगा। तो इस टैक्स को जी स्टेट जीएसटी है तो इसको राज्य सरकार लगाएगी और जिस राज्य में सरकार हुआ है, जिस राज्य में सामान खरीदा बेचा गया है, वो राज्य उसको उस पैसे को पाने का उसका अधिकार है। तो इसको जो है ये स्टेट गवर्नमेंट इस पर टैक्स लगाती है। तो जिस राज्य में सामान बेचा गया, खरीदा गया, वो राज्य उस टैक्स को इकट्ठा करेगी। और इसमें जैसे पहले परचेज टैक्स होता था, लग्जरी टैक्स, वैट, ऑक्ट्राई, इस तरह के टैक्स थे, वो सब एसजीएसटी में शामिल हो गए हैं। और जैसे यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश, जैसे मैंने बताया पुडुचेरी, अंडमान निकोबार या चंडीगढ़ भी है हमारा, ये सब यूनियन टेरिटरी है, तो केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इनको यूजीएसटी कहा करते हैं। ये यूजीएसटी, एसजीएसटी की जगह क्या हो गया, यूजीएसटी हो गया, बात एक ही है। एक जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पर कि कोई लेन देन हमें किसी राज्य के भीतर एक अंदर ही करना है। उदाहरण के लिए जैसे झारखंड राज्य है, एक व्यवसाय राज्य के भीतर एक उपभोक्ता को एक टन लौह अयस्क की आपूर्ति की गई, आयरन लोहा दिया गया, और वो कंज्यूमर भी जो ग्राहक है वो भी झारखंड में ही रहता है।
तो फिर जीएसटी केंद्र सरकार और झारखंड सरकार के पास चला जाता है, यानी कि CGST और SGST दोनों लगेंगे। अगर 28% है तो 14% केंद्र सरकार रख लेगा और 14% ये झारखंड सरकार रख लेगी। ठीक है, मुझे उम्मीद है समझ में आ रहा होगा आपको। और यूनियन टेरिटरी जैसे मैंने बताया, चंडीगढ़, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं, तो ये SGST की जगह पे ये यूटीजीएसटी या यूजीएसटी हो जाएगा। और यहाँ से भी ये वैट, ऑक्ट्राई, ये सब चीज़ें, लग्जरी टैक्स, परचेज टैक्स सब गायब हो गए और सब की जगह बन गया यूजीएसटी। एक एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे भी लिया है मैंने। एक व्यापारी है महाराष्ट्र में और उसने सामान बेचा महाराष्ट्र में ही अपने ग्राहक को दस हज़ार रुपये का। अब अगर तो यहाँ पर जब क्योंकि एक ही राज्य के अंदर सामान बिक रहा है तो दो टैक्स लगेंगे, SGST और CGST, यानी कि दोनों सरकारें आपस में आधा आधा बांट लेंगी। अगर 18% टैक्स है तो 9% एसजीएस राज्य सरकार रखेगी और 9% केंद्र सरकार रखेगी, तो नाइन, नाइन परसेंट हो गया SGST और 9% हो गया CGST. अब अगर 18% निकालेंगे 10,000 का तो 1800 रुपये निकल कर आएगा। तो यानी कि ग्राहक को 1800 रुपये टैक्स के देने हैं, 10,000 का सामान तो 11,800 रुपये उसको ग्राहक को देने पड़ेंगे। तो ग्यारह आठ सौ दे दिया, उसमें 10,000 असली अमाउंट है और 1800 का टैक्स दे दिया। अब 1800 का जैसे मैंने बताया आधा केंद्र सरकार का और आधा राज्य सरकार का, तो नौ सौ नौ सौ रुपये दोनों में बढ़ जाएंगे। तो 900 रुपये महाराष्ट्र सरकार को चले गए और 900 रुपये केंद्र सरकार को चले गए। ठीक है, कितना आसान है देखिए। दूसरा बिल्कुल ये भी सेम ही है एक तरीके से, central goods and services CGST हो गया। ये जो CGST है ये आधा टैक्स, क्योंकि आधा तो राज्य सरकार रखती है, तो आधा ये केंद्र सरकार इसको रख लेगी। तो इसको केंद्र सरकार लगाती है टैक्स इसको, और एक ही राज्य के अंदर जो मूवमेंट हो रहा है, जो खरीदा बेचा जा रहा है, तो उसी राज्य के अंदर होना चाहिए। तो इसको केंद्र सरकार इस पर टैक्स लगाती है और इस साथ में SGST, UGST तो होता ही है, और जो पैसा इकट्ठा होता है वो बराबर दोनों में राज्य सरकार और केंद्र सरकार में बढ़ जाता है। यहाँ पे भी देखिए मैंने एग्जाम्पल वही लिया है, सेम एग्जाम्पल है कि 10,000 का सामान महाराष्ट्र के व्यापारी ने बेचा, महाराष्ट्र का ग्राहक है, 10,000 और 18% ब्याज है तो 1800 रुपये का ब्याज हो गया। 900 रुपये राज्य सरकार रख लेगी और 900 रुपये केंद्र सरकार रख लेगी। तो जो 900 रखा वो CGST हो गया और एक 900 SGST हो गया।
तीसरा, जैसे मैंने आपको बताया था इंटीग्रेटेड, कि अब राज्य से, क्योंकि हमें व्यापार तो पूरे देश में करना है, विदेशों में करना है, खाली एक राज्य में ही थोड़ी व्यापार करेंगे हम, तो इसलिए जो एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है, उत्तर प्रदेश से महाराष्ट्र जा रहा है, उत्तर प्रदेश से कर्नाटक जा रहा है, उत्तर प्रदेश से केरला में जा रहा है, तमिलनाडु जा रहा है, तो वहाँ पर जो टैक्स लगेगा उसे हम integrated goods and services tax कहेंगे। और ये जो टैक्स है ये केंद्र सरकार ही लगाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी। और ये भी इंटीग्रेटेड जो है वो CGST SGST का दोनों का टोटल ही है कि अगर 28% है तो 28% टैक्स है तो 14-14 बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पर 28% एक ही पूरा का पूरा केंद्र सरकार अपने पास रखेगी और कुछ हिस्सा राज्य को देगी जहां पर सामान खरीदा गया है, जहां पर उस सामान का उपयोग हुआ है, उपभोग हुआ है, उस राज्य सरकार को कुछ हिस्सा दे दिया जाएगा। तो ये इंटर स्टेट सप्लाई हो गई। और जो एक ही राज्य में होते हैं उसे कहते हैं इंट्रा, इंट्रा स्टेट, और जो एक राज्य दूसरे राज्य में जा रहा है उसे हम इंटर स्टेट कहते हैं। तो इसको हम इंटीग्रेटेड जीएसटी कहा करते हैं। तो ये वही सब चीज़ों पे लगेगा, सारे गुड्स पर, वस्तुओं पर, सेवाओं पर, जो एक राज्य से दूसरे राज्य या एक यूनियन टेरिटरी या दूसरे यूनियन टेरिटरी में सामान जा रहा है। जैसे एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे ले सकते हैं कि दो राज्यों, जैसे कि एक उदाहरण ले लेते हैं कि झारखंड से पश्चिम बंगाल जा रहा है सामान, आयरन हमने बेचा, लोहा बेचा, वो पश्चिम झारखंड से पश्चिम बंगाल चला गया। तो उपयोग कौन करेगा? झारखंड से तो गया है, खरीद कौन रहा है? वेस्ट बंगाल का व्यापारी। तो जो टैक्स जो बटेगा वो केंद्र सरकार में और कुछ हिस्सा उसका वेस्ट बंगाल सरकार को, पश्चिम बंगाल सरकार को मिलेगा। तो जहां पर खरीदा जाता है उस राज्य को इस IGST का हिस्सा मिलेगा, जो बेच रहा है उसको हिस्सा नहीं मिलेगा। तो जब ट्रांजैक्शंस होते हैं वो इंटर स्टेट हैं, दूसरे राज्य में जा रहा है तो IGST उस पर लग जाएगा। और यही रूल चलेगा इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट पर, जो हम आयात और निर्यात करते हैं विदेशों में, उन पर ये लगेगा। तो वहाँ पर भी वही कंडीशन रहेगा कि भाई जिस राज्य में सामान आ रहा है उस राज्य को मिलेगा। तो ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार में कुछ ना कुछ हिस्सा बट जाएगा। यहाँ पर भी देखिए वही एग्जाम्पल मैंने लिया है कि महाराष्ट्र का व्यापारी है, उसने दस हज़ार का सामान कर्नाटक को बेचा, कर्नाटक के व्यापारी को बेचा, अट्ठारह प्रतिशत टैक्स है तो अट्ठारह सौ रुपये टैक्स हो गया। तो कर्नाटक के व्यापारी ने महाराष्ट्र के व्यापारी को ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये दे दिए।
ठीक है, इस 1800 को महाराष्ट्र का व्यापारी गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा कर देगा, तो इसे हम IGST कहेंगे 1800। और केंद्र सरकार इस 1800 रुपये को अपने पास रख लेगा और कुछ फॉर्मूले के हिसाब से वो कर्नाटक सरकार को कुछ हिस्सा दे देगा। तो IGST जो है ये इसके फीचर्स क्या हुए, ये दोनों का मिलकर हो गया, पहला पॉइंट दोनों को मिलकर हो गया, CGST और SGST का जोड़ IGST ही होता है। और ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, गंतव्य आधारित है कि जहां सामान पहुंच रहा है, जहां खरीदा जा रहा है, जहां पहुंच गया, जहां उपभोग होगा, जहां यूज करा जाएगा, वो उस राज्य को टैक्स मिलेगा, उसका हिस्सा उस राज्य को मिलेगा। और ये जो है ये टैक्स बर्डन को कम कर देता है, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग टैक्स नहीं देना पड़ेगा। एक बार टैक्स जहां सामान खरीदा गया उस राज्य में टैक्स उसका हिस्सा मिल जाएगा। हर राज्य में हमें अलग-अलग टैक्स जमा नहीं करना है। और ये जो टैक्स है ये इंटर स्टेट, एक राज्य से दूसरे राज्य के का सामान आदान प्रदान की वजह से ये लगाया जाता है। और CGST SGST दोनों को कंबाइंड करके ये एक सिंगल टैक्स बन गया। और इसको केंद्र सरकार इकट्ठा करती है और कुछ हिस्सा राज्य सरकार को दे देगी जहां पर सामान खरीदा गया है। इससे क्या होगा कि जो इंटर स्टेट, जो अंतर्राज्यीय व्यापार की बाधाएं हैं वो दूर हो जाती हैं। एक साझा बाजार, एक कॉमन मार्केट बन जाता है कि हमारा पूरा देश ही एक मार्केट बन गया एक तरीके से, कि वन नेशन वन टैक्स हो गया। इससे क्या होगा, ट्रांसपेरेंसी रहेगी, पारदर्शिता रहेगी, समानता रहेगी और टैक्स सिस्टम में एक दक्षता रहेगी, एफिशिएंसी रहेगी। और इससे क्या हुआ कि टैक्स स्ट्रक्चर भी हमारा सिंपल हो गया और हमारा आर्थिक विकास तो होता ही है। ऐसे जब सब चीज़ें सही रहेंगी तो हमारा आर्थिक, देश का आर्थिक विकास भी होगा। अंतर देख लेते हैं। देखिए अब हमने तीनों वैरायटी के टैक्स देख लिए, सेंट्रल वाला भी, स्टेट वाला भी और IGST वाला भी। तो हम इनकी सबकी समरी देखिए मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ कि जो नेचर प्रकृति है तो CGST केंद्र सरकार का है और SGST राज्य सरकार का टैक्स है और IGST केंद्र सरकार का टैक्स है। एप्लीकेबिलिटी कब लागू होता है ये, CGST और SGST दोनों देखेंगे तो ये एक ही राज्य के अंदर अगर सामान बिक रहा है तो लगेगा, IGST लगेगा जब एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच सामान बिक रहा है, एक राज्य से बिका और दूसरे राज्य ने उस सामान को खरीदा।
कलेक्शन की बात करते हैं तो CGST जो है वो केंद्र सरकार इकट्ठा करता है, SGST राज्य सरकार इकट्ठा करता है और IGST तो केंद्र सरकार करता ही है। उद्देश्य क्या है CGST का कि भाई केंद्र सरकार को रेवेन्यू पैसा मिलता है, राजस्व मिलता है। SGST में संबंधित जो भी राज्य होगा उस राज्य सरकार को पैसा मिलेगा और IGST केंद्र को मिलेगा और कुछ हिस्सा राज्यों की सरकारों के बीच में बांट दिया जाएगा। एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि सेल ऑफ गुड्स एक ही राज्य में होना है, एक दिल्ली से दिल्ली के कस्टमर में ही खरीद लिया, दिल्ली के दिल्ली के अंदर ही खरीद लिया तो वो CGST, या मुंबई के मुंबई में खरीद लिया तो वो CGST या SGST कुछ भी कह सकते हैं। IGST हो गया कि हरियाणा से कर्नाटक चला गया सामान तो वो IGST, उस पर IGST टैक्स लगेगा। अब देखेंगे आप, ये भी समरी है इसकी। CGST देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट खरीद रहा है, नीचे आएंगे SGST स्टेट गवर्नमेंट कर रहा है, इकट्ठा कर रहा है, यूजीएसटी जो है यूनियन टेरिटरी इकट्ठी कर रही है, IGST सेंट्रल गवर्नमेंट कर रहा है। प्रायोरिटी टैक्स क्रेडिट उपभोग की प्राथमिकता पहले CGST, फिर नीचे वाले में SGST, यूनियन टेरिटरी और IGST पहले टैक्स क्रेडिट उपभोग की प्राथमिकता रहेगी। लेन देन लागू जो होगा CGST में एक ही राज्य के अंदर सामान खरीदा बेचा जाए, SGST में भी एक राज्य और के अंदर खरीदा बेचा जाए, यूनियन यूजीएसटी जो है वो भी एक ही केंद्र शासित प्रदेश के अंदर खरीदा और बेचा जाए, और IGST एक राज्य से दूसरे राज्य में या एक केंद्र शासित से दूसरे राज्य में या केंद्र शासित में, यानी कि अपने राज्य से अपने प्रदेश से दूसरे राज्य में प्रदेश में जा रहा है। फायदा किसको हो रहा है इसमें? CGST में केंद्र सरकार पैसा रखेगी, SGST में राज्य सरकार रखेगी, यूजीएसटी में यूनियन टेरिटरी रखेगी, IGST में सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्र शासित रखेगी, नहीं केंद्र प्रदेश रख, केंद्र सरकार जो है वो रखेगी और कुछ हिस्सा राज्यों को मिल जाएगा। अब देखिए इसकी ज़रूरत क्या पड़ी कि भाई अलग-अलग विभाजन क्यों करे गए कि SGST भी लेंगे, CGST भी लेंगे, IGST, भाई एक ही टैक्स हो सकता था तो। लेकिन हमारा ये फेडरल कंट्री माना जाता है, संघीय देश है कि ऊपर केंद्र सरकार भी रहती है और नीचे राज्य सरकार भी रहती है, और दोनों को कर लगाने का और उसे इकट्ठा करने का शक्तियाँ दी गई हैं। अब दोनों सरकारों की अलग-अलग अपनी जिम्मेदारियां भी हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। हर राज्य को अपने अपने राज्य में विकास करना है, आम जनता को सुविधाएं देनी है, केंद्र सरकार को भी वो भी वो भी उसे भी सब कुछ करना है, लेकिन उसे पूरे प्रदेश देश में करना है सब काम। तो इसलिए GST को कर राजस्व बढ़ाने की आवश्यकता इसमें हो रही थी। <clears throat> तो क्योंकि दोनों राज्य सरकारों को पैसा चाहिए, इसलिए इसको बांट लिया गया कि कुछ पैसा राज्य सरकार रख लेगी और कुछ पैसा केंद्र सरकार रख लेगी। ठीक है, क्योंकि भाई दोनों को जरूरत है। और इससे क्या होगा, करदाताओं को एक दूसरे से क्रेडिट लेने में मदद मिलती है कि जो पिछला टैक्स दे दिया वो वापस आपको मिल जाता है, कि हम आगे दे दिया तो जो पीछे का टैक्स दिया तो टैक्स पे टैक्स ना पड़े, इसलिए पिछला टैक्स वापस मिल जाता है। अब देखिए ये कैसे निर्धारित होगा कि CGST लगेगा कि SGST लगेगा या IGST लगेगा। ये तो मैंने आपको देखिए बता ही दिया कि अगर इंट्रा स्टेट सप्लाई है, यानी कि एक ही राज्य के अंदर सप्लाई है, कि एक ही राज्य के अंदर बेचने वाला भी और खरीदने वाला भी है, दोनों हैं, तो वहां पे CGST और SGST लगेगा। ठीक है। और दूसरा ये इंटर स्टेट सप्लाई है। इंटर स्टेट मतलब एक राज्य से दूसरे राज्य में या एक केंद्र शासित प्रदेश से दूसरे राज्य में या केंद्र शासित प्रदेश में सामान बिक रहा है, यानी एक जगह से एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है, तो IGST टैक्स लगेगा। या जैसे हमारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं जहाँ पर एक्सपोर्ट होता है सामान, तो वहाँ पर भी IGST लगेगा। ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है उस पर भी IGST लगेगा। तो इससे पता चल जाएगा हमें कि भाई अगर एक ही राज्य के अंदर सब कुछ हो रहा है तो CGST और SGST या यूजीएसटी लगेगा, और अगर एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहे हैं तो IGST लगेगा। ठीक है। <clears throat> तो ऑब्जेक्टिव्स क्या हुए, उद्देश्य क्या हुए GST Structure को इस तरह से बनाने में। अब देखिए कोई भी काम शुरू होता है तो उद्देश्य तो उसका होता ही है जिसे हासिल करना ही है। तो भारत में जो GST Structure बना है उसके साथ भी यही है कि उसका भी उद्देश्य है। तो क्या उद्देश्य है, देखिए पहला है सिंप्लीफाई द टैक्स सिस्टम, कि हमारी जो कर प्रणाली है उसको हम सरल बनाएं, ट्रांसपेरेंसी रहे, पारदर्शिता रहे, टैक्स के ऊपर टैक्स ना पड़े, परेशानी ना हो, लोग आराम से इसको समझ सकें, एक टैक्स हो जाए, हर राज्य में एक वस्तु की वही टैक्स रहे, कि अगर दिल्ली में 10% है तो केरल में भी 10% रहे। 10% वैसे नहीं है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, 12% है मान लीजिए हमारा, या 28% है या 18% है, तो 18% अगर दिल्ली में है तो कर्नाटक में भी उसी सामान का 18% ही रहेगा। तो एक पारदर्शिता पारदर्शिता भी रहती है और सबको पता भी रहता है कि भाई सिंगल सिस्टम है और रेट के टैक्सेस भी सबको पता होंगे। इससे दूसरा पॉइंट है बूस्ट इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलता है इससे कि भाई इंटर स्टेट एक राज्य से दूसरे राज्य में सामान जा रहा है, ट्रेड बैरियर्स हैं, जो व्यापार की बाधाएं हैं वो दूर हो रही हैं, और जो लागत आ रही है, लेन देन लागत, वो भी कम हो जाती है। तो आर्थिक विकास, जब सब चीज़ें सही चलेंगी तो हमारे देश में आर्थिक विकास होगा ही होगा। तीसरा है इम्प्रूव टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन, जो कर प्रशासन में भी सुधार हो जाता है कि पूरे देश में जीएसटी का स्ट्रक्चर एक जैसा ही है और सेंट्रलाइज सिस्टम बना हुआ है, तो इससे क्या होता है, रेवेन्यू कलेक्शन भी हो जाता है, चोरी होने की उम्मीद कम रहती है, ट्रांसपेरेंसी भी बनी रहती है और सरकार में विश्वास भी रहता है। अब हम देखते हैं, देखिए importance of understanding GST structure, कि जीएसटी जो स्ट्रक्चर है उसको समझने की क्या आवश्यकता है, हम क्यों समझें इसको कि जीएसटी का स्ट्रक्चर इसका। अगर हम व्यापारी हैं तो आप बताएं कि हम इसको क्यों समझें, हमें क्यों पता होना चाहिए कि GST Structure कैसा है, किस किस तरह के टैक्स लगते हैं, कौन टैक्स लगा रहा है, कौन टैक्स कलेक्ट करेगा, हमें क्या ज़रूरत पड़ी है अगर हम व्यापारी हैं। लेकिन ये ज़रूरी बहुत है। क्यों ज़रूरी है? देखिए, पहला है अनुपालन, कंप्लायंस करना। अगर GST Structure पता होगा तो हम समय पर अपना टैक्स, व्यापारी अगर हम हैं तो हम व्यापारी जो है वो अपना टैक्स समय पर जमा करेंगे, जो जो भी उनकी टैक्स की गाइडलाइंस है हम उनको पूरा करेंगे, अपने टैक्स के स्ट्रक्चर के हिसाब से हम टैक्स जमा करेंगे। जहां पाँच प्रतिशत लग रहा है तो पाँच प्रतिशत टैक्स जमा करेंगे, दस अट्ठारह प्रतिशत है, अट्ठाईस प्रतिशत है, जो भी हम टैक्स में आ रहे हैं वो टैक्स हम सरकार को जमा कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि जीएसटी बिल्कुल सही जमा होगा, कोई पेनल्टी भी आपके ऊपर नहीं लगेगी। सब चीज़ें सब चीज़ें पता होंगी तो आप कोई गलत काम नहीं करेंगे, तो आप पे कोई पेनल्टी भी नहीं लगेगी। प्राइसिंग स्ट्रेटजी हो जाता है ये कि भाई अगर व्यापारी को पता है कि क्या कीमतें रहेंगी तो वो उस हिसाब से अपना फाइनल प्राइस डिसाइड कर लेता है कि जब उसे पता होगा कि मेरी ये वस्तु है कि मैं ये टीवी बनाता हूँ, टेलीविज़न आप देखते ही हैं, टीवी बनाता हूँ तो इस तरह के टीवी पर कितना टैक्स पड़ेगा वो मुझे पता होगा, तो मैं उस हिसाब से अपनी प्राइसिंग स्ट्रेटजी रखूँगा कि जिससे मेरा सामान आराम से बाज़ार में बिक सके। तीसरा है सप्लाई चेन ऑप्टिमाइजेशन, यानी आपूर्ति श्रृंखला अनुकूलन होगा। तो इससे सप्लाई चेन मतलब जो लॉजिस्टिक होता है, जो सामान आ रहा है जा रहा है, किस तरह से किस चेन के द्वारा जा रहा है, कैसे कौन लेकर जा रहा है, कहाँ कहाँ आएगा, कहाँ कहाँ रुकेगा, कहाँ कहाँ जाएगा, वो सब अगर हमें क्लियरली पता होंगे तो तो ये सब चीज़ों की समस्या नहीं रहेगी, इनको हम सही से मैनेज कर सकते हैं। और जाहिर सी बात है, रिकॉर्ड जब सब कुछ पता होगा तो हमारी रिकॉर्ड कीपिंग भी अच्छी रहेगी।
सारे रिकॉर्ड्स हमारे सही बनेंगे, कितना सामान खरीदा, कितना सामान बेचा, कितना हमने जीएसटी दिया, कौन से इनवॉइस नंबर रहे, क्या चालान भरा, ये सब हमें पता होगा। तो इससे क्या होगा, हमारा प्रॉपर प्रॉपर रिकॉर्डिंग रहेगी सब चीज़ों की, डॉक्यूमेंटेशन अच्छा रहेगा, कागजी कार्रवाई हमारी अच्छी फाइल बनी रहेगी कि अगर कोई चेक करने भी आता है अधिकारी तो हम उसे आराम से दिखा सकते हैं। टैक्स फाइलिंग जैसे मैंने बताया कि भाई हर जो टैक्स जो जीएसटी के फॉर्म भरे जाते हैं वो हर महीने भरे जाते हैं कि एक महीने में कितनी बिक्री करी, कितना टैक्स दिया, ये सब चीज़ें तो हमें जब पता होगा तो हम टैक्स की फाइलिंग जो फाइल्स वगैरह फॉर्म्स वगैरह हैं वो हम सही से रिटर्न भर सकते हैं और विद इन टाइम भर देंगे, क्योंकि सबकी समय सीमा होती है। ये नहीं है कि आपको फॉर्म भरना है तो आप सोचोगे अगले साल भर देंगे, ऐसा नहीं। सबकी अलग अलग सीमाएं हैं कि किसी में दस दिन का टाइम दिया गया है, कहीं पंद्रह दिन का दिया गया है, तो उस हिसाब से विद इन द टाइम हम अपने फॉर्म को भर देंगे, टैक्स जमा कर देंगे, तो टैक्स फाइलिंग हमारी अच्छी हो जाएगी। ऐसी इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है कि जो पिछला टैक्स हमने दे दिया है वो टैक्स हमें वापस मिल जाता है। कि मान लो मैंने सामान खरीदा किसी से तो मैंने तो टैक्स दे दिया उस बिक्री वाले को, अब मैं आगे बेच रहा हूँ तो फिर मुझे वो ग्राहक दे रहा है टैक्स, फिर वो भी मुझे सरकार को जमा करना है, और मैंने पीछे वाले जो व्यापारी था उसको भी दे दिया, तो दो बार टैक्स हो जाएगा मेरे ऊपर। तो भाई अगर मैं अपने ग्राहक को सामान बेच रहा हूँ तो उससे मैंने टैक्स वसूल करा और वो टैक्स मैं क्या करूँगा, अपने गवर्नमेंट के खाते में जमा कर दूंगा। लेकिन मैंने अगर पीछे से सामान खरीदा है, किसी और व्यापारी से सामान खरीदा था, तो मैंने उस प्राइस में भी वो टैक्स जुड़ा हुआ था। जैसे मैं एग्जाम्पल ले लूँ कि एक व्यापारी ने दस रुपये का सामान मुझे बेचा तो मुझे उस पर एक रुपया मैंने टैक्स दिया, ठीक है, नौ रुपये का और एक रुपये, नौ रुपये की कॉस्ट, एक रुपये का टैक्स, मैंने दस रुपये उसको दे दिए। अब मैं आगे सामान बेच रहा हूँ ग्यारह रुपये का, तो मैंने ग्राहक से ग्यारह रुपये ले लिए, तो उसमें एक रुपये का टैक्स है। अब एक रुपये का जो टैक्स है मैंने सरकार के खाते में जमा कर दिया, तो मैंने एक रुपये तो वो जमा कर दिया और पिछले व्यापारी को भी मैंने एक रुपया दे दिया, तो मेरे पास से कितने चले गए, दो रुपये चले गए। तो ये इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है कि जो आपने पिछला एक रुपया दिया है वो आपको वापस मिल जाएगा, उसे हम कहते हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो जब क्योंकि जीएसटी की संरचना इस तरह की है कि जीएसटी का स्ट्रक्चर इस तरह का है कि आपने जो पिछला टैक्स दिया है वो आपको वापस मिल जाएगा, तो टैक्स पे टैक्स दो दो बार नहीं देना पड़ेगा आपको। तो इसलिए GST Structure को समझना बहुत ज़रूरी है।
अब देखिए जो जीएसटी स्प्लिट करा गया, स्प्लिट मतलब कि भाई 18% तो 9 राज्य सरकार रखेगी, 9% केंद्र सरकार रखेगी। ऐसा क्यों करा गया भाई? तो इससे क्या होगा कि जो आधा आधा रहेगा, अगर आधा आधा नहीं पता होता अभी तो केंद्र सरकार कितना राज्य सरकार को देगी पता ही नहीं चल पाता। तो जब आधा आधा है तो ये क्लियर हो गया कि तो फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, केंद्र और राज्य सरकार के बीच में कोई लड़ाई झगड़ा इसमें नहीं रहेगा और सुव्यवस्थित सिस्टम रहेगा कि भाई एडमिनिस्ट्रेटिव काम भी कम रहेगा, प्रशासनिक बोझ कम हो जाएगा और राज्यों में जो संचालित व्यवसाय हैं वो सही से हर चीज़ का अनुपालन कर सकेंगे। रिड्यूसिंग टैक्स कैस्केडिंग, जो मैंने आपको बताया कि टैक्स पे टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि इनपुट टैक्स क्रेडिट हमें मिल जाएगा। और बिजनेस एनवायरनमेंट भी इम्प्रूव होता है। जब सब कुछ सही चल रहा होता है तो बिजनेस भी फ्रेंडली क्लाइमेट बन जाता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है, आर्थिक विकास होता है, आर्थिक गतिविधियां बढ़ती हैं। क्यों? क्योंकि सब चीज़ क्लियर होती है। हर राज्य में वही टैक्स रहेगा, फिक्स रेट रहेगा। जहां 18% दिल्ली में है तो 18% बिहार में भी वही टैक्स रहेगा, मध्य प्रदेश में भी वही टैक्स रहेगा। तो सब कुछ सही चल रहा होता है तो बिजनेस एनवायरनमेंट हमारे देश का अच्छा हो जाता है। सब चीज़ अगर व्यापारी सही तरीके से काम कर रहे हैं, कोई चोरी नहीं करेंगे टैक्स की, सब कुछ सही चलेगा तो देश का विकास भी होगा ही होगा। तो अब आप समझ गए होंगे, ये कंक्लूजन है हमारा कि जो भारत में जो जीएसटी का स्ट्रक्चर है उसको समझना और सभी आकार के व्यवसायों के लिए ज़रूरी है। कोई छोटा व्यापारी है, बड़ा व्यापारी है, मिडिल व्यापारी है, सब लोगों के लिए। जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जो एमएसएमई छोटी कंपनियां हैं, स्मॉल माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं, दुकानदार है, तो इन सबको GST Structure को समझना चाहिए। तो इससे क्या होगा, वो अपने रिकॉर्ड को सही तरीके से बना पाएंगे, अपनी आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, सप्लाई चेन मैनेजमेंट सही अच्छा रहेगा, अपने रिकॉर्ड्स को वो सही से मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है नहीं। और इससे क्या होगा, जो जीएसटी का टैक्स स्ट्रक्चर है हमारा वो वो बिजनेसेस को एक तरीके से एम्पावर करता है, उनको बोझ से कम करता है, टैक्स बर्डन कम रहता है उनके ऊपर। ऑपरेशंस जो बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं वो थोड़ी कम हो जाएंगी उससे। बिजनेस एक्टिविटी का मतलब जो टैक्स से संबंधित काम है वो कम हो जाएगा। फिर सब चीज़ें ऑनलाइन सिस्टम है तो सब आराम से वो काम कर सकते हैं, ठीक है। तो GST Structure हमारा CGST हो गया, SGST हो गया, यूनियन टेरिटरी का जीएसटी हो गया और IGST हो गया। अलग अलग टैक्स रेट है, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent. हर व्यापारी को ये चीज़ें समझनी चाहिए जिससे कि वो अपने व्यापार को सही तरीके से चला सके, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये GST Structure के बारे में सही तरीके से आप समझ गए होंगे। ना समझ में आए आप इस वीडियो को बार बार देखिए, फिर भी समस्या रहे, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, जिससे कि मैं आपको जवाब दे सकूँ। ठीक है, लेकिन फिर भी आप इसको बार बार पढ़िए, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कि कौन से टैक्स रखते हैं, किस किस तरह के टैक्स लेते हैं, कौन टैक्स लगाता है, कौन टैक्स कलेक्ट करता है। तो ये सब चीज़ें हमें पता होनी चाहिए एक कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, एक व्यापारियों के लिए, चाहे हम एम कॉम के स्टूडेंट हों, एम बी ए के हों, बी बी ए के हों, बी कॉम के हों, किसी भी कोर्स के हम स्टूडेंट हों या हम व्यापारी हों, ये सब चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। कोई समस्या हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। Thank you.